Hello friends, welcome to Taiyariopedia, जहां हम आपको करा रहे हैं अब से रोज़ Daily Current Affairs जो आने वाली हर एक एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं कुछ हॉट पॉइंट्स जो आपकी आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो हम इस पीडीएफ को इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में करवा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं। City Union Bank launch India's first voice biometric authentication banking app. तो सिटी यूनियन बैंक, जो यूनियन बैंक की हर सिटी दर सिटी उन्होंने क्या लॉन्च किया है? तो इंडिया की first voice biometric authentication banking app launch किया है, तो आपको ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं next point. Agriculture minister Narendra Modi, Narendra Singh Tomar. Agriculture minister कौन है अपने यहाँ पे? तो आपको उसका नाम ध्यान रखना है। नरेंद्र सिंह तोमर जी ने क्या लॉन्च किया है? Saathi portal and mobile app. ये साथी पोर्टल और मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, तो इसका नाम आपको ध्यान रखना है, किसने लॉन्च किया है और क्या लॉन्च किया है। एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जी ने साथी पोर्टल ऐप को लॉन्च किया है। चलिए देखते हैं, देखने वाले भारत ने राष्ट्रीय क्वांटम मिशन को मंजूरी दे दी है। राष्ट्रीय क्वांटम मिशन को मंजूरी दे दी है भारत ने, यह भी बहुत बड़ा मिशन है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। चीन ने फेनगम थ्री, फेनगम थ्री सैटेलाइट लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? तो इसका नाम पूछ सकता है, चीन ने कौन सा सैटेलाइट लॉन्च किया है। अदरवाइज पूछ सकता है कि किसने यह लॉन्च किया है, तो फेनगम सैटेलाइट कौन से देश ने लॉन्च किया है, तो यह भी आपको ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं कुछ और पॉइंट। अब चलिए देखते हैं इसे ब्रीफ में कि हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं। तो हमारे कंटेंट में आपको क्या मिलेगा, तो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर होंगे। सबसे पहले जो भी इंपॉर्टेंट आने वाले हर एक एग्जाम में है वो सब आपको कवर किए जाएंगे। उसके बाद the Hindi news और एडिटोरियल में जो भी कुछ दिया रहता है वो सब हमने कवर किया है इसमें। उसके बाद कुछ स्टेटिक पोर्शन भी हमने प्रोवाइड करेंगे आपको, जिसमें आपको उस टॉपिक के बारे में थोड़ी ज़्यादा नॉलेज हो जाए, जिससे उसके अंदर से कोई भी क्वेश्चन आए तो आप उसको कर सकें। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। और जितने भी न्यूज़ हैं, जितने भी न्यूज़ करंट में चल रही हैं, सबको हम कवर करेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं बस उन्हीं को कवर किया जाएगा। और यह हम, अ, एम सी क्यूज़ पॉइंट में इसलिए नहीं ला रहे हैं क्योंकि उसमें बच्चे बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और एग्ज़ाम में आंसर में टिक करने में गलत कर देते हैं। चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अंडर ट्वेंटी विश्व कप की मेज़बानी में इंडोनेशिया की जगह लेगा अर्जेंटीना। आपको बता दिया था मैंने अठारह उन्नीस अप्रैल की करंट अफेयर में ही बताया था कि जो होने वाला था फीफा इंडोनेशिया होस्टिंग करने का अधिकार अर्जेंटीना को दे दिया गया है, जो पहले, पहले तेरह में होने वाला था, अब वो कहाँ होने वाला। यह फैसला इंडोनेशिया फुटबॉल एसोसिएशन ने वॉली में होने वाली, वॉली में होने वाली जो ड्रॉ मैच को रद्द कर दिया था, क्योंकि राज्यपाल ने इजराइल की टीम को होस्ट करने से इनकार कर दिया था। इसीलिए अब अंडर ट्वेंटी विश्व कप की मेज़बानी, अंडर ट्वेंटी विश्व कप की मेज़बानी अब इंडोनेशिया की जगह कौन करने वाला है? अर्जेंटीना करने वाला है। तो आपको इसका कारण भी पता होना चाहिए, इसीलिए हमने इस कारण को आपको यहाँ बता दिया है। तो आप एग्जाम में जाएँ तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बने आप उसको टिक करें। तो फुटबॉल एसोसिएशन वॉली में होने वाले जो मैच था उसको ड्रॉ कर दिया था, क्योंकि वहाँ के जो राज्यपाल थे उन्होंने उसको होस्ट करने से इनकार कर दिया था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। बिहार में आयोजित किया गया थावे महोत्सव को, थावे महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है यह भी आपको ध्यान रखना है। तो कहाँ आयोजित किया जाता है? तो थावे में किया जाता है। चलिए देखते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। पर्यटन विभाग और कला संस्कृति विभाग ने 15-16 अप्रैल को बिहार में गोपालगंज में, कहाँ पे मनाया जाता है यह भी आपको ध्यान रखना है, बिहार के गोपालगंज में मनाया जाता है। यह फेस्टिवल आयोजित किया जाता है। यह उत्सव गोपालगंज में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए और किस के, किन देवी के उत्सव में मनाया जाता है? तो दुर्गा मंदिर के प्रति आकर्षण के लिए, दुर्गा मंदिर के प्रति जो आकर्षण के केंद्र के लिए इसको आयोजित किया जाता है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि कहाँ पे किया जाता है, तो यह उत्सव गोपालगंज में किया जाता है, गोपालगंज में। और किसको बढ़ावा देने के लिए? तो दुर्गा मंदिर को बढ़ावा देने के लिए। चलिए देखते हैं, तो आपको ये ध्यान रखने हैं सारे पॉइंट कि अंडर ट्वेंटी विश्व कप की मेज़बानी कौन सी कौन करने वाला है। पहले इंडोनेशिया में होने वाला था, अब यह करने वाला है अर्जेंटीना में। अर्जेंटीना में और क्यों नहीं किया गया वहाँ पे? क्योंकि इजराइल की जो राज्यपाल थे, इजराइल के राज्यपाल ने उन्होंने इस टीम को, इस टीम के होस्ट को इनकार कर, कर दिया था। और कौन सा महोत्सव मनाया जा रहा है? थावे। थावे महोत्सव कहाँ मनाया जा रहा है ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये कहाँ मनाया जा रहा है? बिहार में आयोजित किया जा रहा है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। चलिए देखते हैं, सेबी ने भारत में शुरू की द्वितीयक बाजार व्यापार के लिए ए एस बी ए सुविधा। ए एस बी ए सुविधा क्या होती है यह भी आपको बता दें हम। तो सेबी ने क्या कर दिया है? सेबी ने शुरू कर दी है द्वितीयक बाजार व्यापार के लिए ए एस बी सुविधा। तो ए एस बी सुविधा में आपको क्या बताया जाएगा? तो सेबी भारत की मुख्य प्रतिभूति, भारत के मुख्य प्रतिभूति बाजार नियामक हमेशा से निवेशकों को सशस्त्र बनाने के लिए, हमेशा से निवेशकों को, किसको? निवेशक को, जितने भी नियामक थे उनको सशस्त्र बनाने के लिए और देश के प्रतिभूति को बढ़ावा देने के लिए यह उसकी एक महत्वपूर्ण पहल है, जिसने देश के सेकेंडरी बाजार को बहुत ही ध्यान में रखा हुआ है। Application support by block amount, SSB का आपको फुल फॉर्म ध्यान रखना है, application supported by block amount, ये आपको ध्यान रखना है। यह एक ऐसी फैसिलिटी है, ये एक भुगतान तंत्र है। क्या है? एक भुगतान तंत्र है जहाँ पे निवेशक, जितने भी निवेशक होते हैं, जितने भी निवेशक होते हैं उनको क्या किया जाता है, आईपीओ के सब्सक्रिप्शन के दौरान धन के ब्रोकर खाते में ट्रांसफ़र करने के बजाय अपने बचत खाते में ब्लॉक करने की अनुमति देता है। तो अपने जो ब्रोकर के खाते में जो ट्रांसफ़र करने के बजाय अपने बचत खाते में आप उसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और निवेशकों के फंड की सुविधा को सुनिश्चित करता है। यह आईपीओ सेवर सेवर शेयरों के लिए आवेदन की प्रक्रिया को सुगम बनाता है। तो यह फैसिलिटी आपके लिए बहुत ही यूज़फुल हो जाएगी। रिफंड के लिए लेने वाले समय में कमी होती है और निवेशकों को अधिक लिक्विडिटी प्रदान करता है। तो ये आपको बहुत ही ध्यान रखना है। तो सेबी ने भारत में क्या कर दिया, द्वितीयक बाजार व्यापार के लिए एसएसबी जैसी सुविधा, एसएसबी जैसी सुविधा तो हमें आपको बताना चाहते थे कि एसएसबी की सुविधा में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो यह हमने आपको बता दिया। चलिए देखते हैं next point. City Union Bank ने सिटी यूनियन बैंक ने किया भारत का पहला वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप लॉन्च किया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कौन से बैंक ने किया है। तो यह बैंक ने, कौन से बैंक का नाम है, तो आपको ध्यान रखना है union, city union bank. City में जितने भी यूनियन बैंक है वो भारत का पहला, जो भी भारत के पहले के बारे में बताया जाए आपको उसको बहुत ही ध्यान में रखना है। तो वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप है, ये कौन सा है, कौन सा ऐप, ये भी पूछ सकता है कि बैंकिंग ऐप के थ्रू अभी कौन सा लॉन्च हुआ है यूनियन बैंक ने क्या, तो वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप इसने लॉन्च किया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। इसके रिलेटेड थोड़ा ब्रीफ में देख लेते हैं कि ये क्यों किया है, किया गया है और इससे क्या अपन को फैसिलिटी मिल सकती है। चलिए, आप जैसे हमने पहले कवर किया था सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही कवर कर रहे थे, लेकिन अगर एग्जाम के अंदर कुछ और पूछ लेता है उसके रिलेटेड तो आपसे नहीं बनेगा, इसीलिए हमने सोचा कुछ उसके थोड़े से ब्रीफ पॉइंट्स को देख लेते हैं। तो चलिए देखते हैं, सिटी यूनियन बैंक ने एक नई सुविधा पेश की है कि कौन सी, C U B, C U B सुविधा पेश की है जिसने सिटी यूनियन बैंक ने। यह कैसी सुविधा है, तो जो ग्राहकों को बैंक के मोबाइल बैंकिंग ऐप में लॉगिन करते समय आवाज़ आधारित पहचान का उपयोग करने की अनुमति देती है, जहां पे आप अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करेंगे वो अपनी आप, आपकी आवाज़ को सुनकर यह सुविधा आपको प्रदान करेगा। यह सुविधा नेट बैंकिंग उपयोगकर्ताओं के लिए विस्तृत योजना बना रहा है तथा विकास पर्य विकास प्रक्रिया में वर्तमान में चल रही है। आवाज़ आधारित लॉगिन विकल्प, ये भी पूछ सकता है आवाज़ आधारित लॉगिन विकल्प किसने लॉन्च किया है। अन्य मौजूदा प्रमाणीकरण विधियों जैसे user ID, pin case, fingerprint प्रमाणीकरण के साथ शामिल होगा, जिससे ग्राहकों को विभिन्न विकल्पों में चयन करने की सुविधा मिलेगी। ये सब आपके, ये सब जो हम अपन पेन, पैन कार्ड हो गया और आधार कार्ड हो गया, इन सब और फिंगरप्रिंट, केस आईडी, ये सब की अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी आवाज़ के थ्रू वो क्या हो जाएगा, आपको ऑथेंटिकेट कर देगा। सीयूबी ने बताया कि ग्राहक उन प्रमाणीकरण विधियों का चयन कर सकते हैं जो उनकी आवश्यकताओं और पसंदों को सबसे ज़्यादा अधिक में ध्यान रखती है। तो जो आपको ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा आप उसी से अपने आवाज़ के थ्रू क्या कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं और आपको ऑथेंटिकेट करने की सुविधा मिल जाएगी। ये कौन सा ऐप है, तो सिटी यूनियन बैंक ने लॉन्च किया है। भारत में पहले पहला ऐप लॉन्च हुआ है ऐसा जो बैंकिंग के बैंक में प्रमाणीकरण का आपको सुविधा प्रदान करेगा। तो चलिए देखते हैं, तो यह थे, चलिए देखते हैं कुछ और पॉइंट।
डिजिटल लेन डिजिटल लेन देन में बीते वर्ष चेन्नई शीर्ष स्थान में पाँच शहरों में शामिल हुआ है। तो यह रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें डिजिटल लेन देन में डिजिटल लेन देन में किसने शामिल किया है? तो इसमें शामिल हो गया है आपके डिजिटल लेन देन में शामिल हुआ है चेन्नई के पाँच शहर। चेन्नई के पाँच शहर में, पाँच शहरों में चेन्नई शीर्ष स्थान पर रहा है। देश में डिजिटल तरीके से लेन देन करने वाले शीर्ष शहरों में चेन्नई शामिल हुआ है। चेन्नई क्या हुआ है? शामिल हुआ है। बीते वर्ष मामले में पाँच बड़े शहर में उनका स्थान रहा है। सेवा भुगतान सेवा भुगतान वर्ल्ड वाइड इंडिया की मंगलवार को प्रकाशित एक रिपोर्ट में, तो ये किस, ये कौन प्रकाशित कर सकता है? तो यह प्रकाशित करता है सेवा फर्म वर्ल्ड लाइन इंडिया। सेवा फर्म वर्ल्ड लाइन इंडिया यह भी पूछ सकता है कि यह रिपोर्ट कौन जारी करता है जिसमें चेन्नई का शीर्ष स्थान है। तो यह भी आपको ध्यान रखना है कि सेवा फर्म वर्ल्ड लाइन इंडिया के हिसाब से चेन्नई में 2022 में 2022 आजकल के करंट अफेयर ऐसे आ रहे हैं, आप देख रहे हैं एसएससी, बैंक, ये सब के एग्जामों में करंट ना पूछकर आपको एक से दो साल पहले की करंट अफेयर पूछ ले रहा है। तो आपको ध्यान रखना है 2022 में कितना 35.5 अरब डॉलर के मूल्य के एक करोड़ तिरालीस लाख के लेन देन हुए हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये पॉइंट्स रिपोर्ट के अनुसार डॉलर 2.9 करोड़ डॉलर की लेन देन हुई है। इसके बाद नई दिल्ली का स्थान है। इसके बाद क्या किसका स्थान है? तो शीर्ष पर पाँच शहरों में सबसे पहला चेन्नई, दूसरा नई दिल्ली का स्थान है, जहाँ 50 अरब डॉलर के 1.96 करोड़ की लेन देन हुई है। वह कितने डॉलर का? जहाँ 50 अरब अरब डॉलर के 1.96 करोड़ का लेन देन हुआ है। मुंबई में कहाँ हुआ है? तो 49.5 अरब डॉलर का 1.87 करोड़ की लेन देन हुई है। उसके बाद पुणे का स्थान है। तो आपके सारे पॉइंट्स ध्यान रखने हैं। सबसे पहले है तो सबसे पहले आपका है चेन्नई, सबसे पहले आपका कौन सा है? चेन्नई, उसके बाद नई दिल्ली, उसके बाद नई दिल्ली एंड उसके बाद क्या कहते हैं? मुंबई, मुंबई, मुंबई के बाद मुंबई, मुंबई के बाद पुणे, मुंबई के बाद आपको पुणे ध्यान रखना है। तो ये चारों आपको ध्यान रखने हैं और इनके कुछ पॉइंट्स जो शीर्ष स्थान पर है उसको तो ज़्यादा ध्यान में रखना है, तो thirty five point thirty five point five आपको ज़्यादा ध्यान में रखना है। तो चलिए ये सब हमें यकीन है कि आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। तो डिजिटल लेन देन में बीते वर्ष में चेन्नई पाँच शहरों में सबसे शीर्ष स्थान पर रहा है। तो आपको ये, ये पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। कृषि मंत्री कृषि मंत्री अभी मैंने आपको वो हॉट पॉइंट्स में बताया था, ये पॉइंट बताया था, लेकिन सिर्फ हमने हॉट पॉइंट्स देखा था, तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हम देख लेते हैं। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, अभी हमने बताया था कृषि मंत्री कौन है, नरेंद्र सिंह तोमर। उन्होंने क्या किया है, साथी पोर्टल ऐप लॉन्च किया है। साथी पोर्टल ऐप किसने लॉन्च किया है? तो पोर्टल के जितने भी ये ऐप नए मोबाइल के ऐप लॉन्च हो रहे हैं वो आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ध्यान में रखना है। अभी सारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट पूछे जा रहे हैं। कृषि और किसान कल्याण मंत्री, कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने उत्तम बीज और समृद्ध किसान योजना के लिए, उत्तम बीज और समृद्ध किसान योजना के लिए क्या किया है, साथी पोर्टल ऐप लॉन्च किया है, जिसके तहत क्या होने वाला है, तो बीज का उत्पादन, उसकी गुणवत्ता पहचान, प्रमाणीकरण के जितने भी मुद्दे होते हैं उनको संशोधित करने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म दे दिया है, जो पहले बहुत ही ज़्यादा लोगों को लाइन में लगकर इन सब चीज़ों को करवाना पड़ता था, उसकी गुणवत्ता और प्रमाणीकरण के जितने भी मुद्दे होते थे उन सबको किसानों को बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती थी। तो अब इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। जो भी उन्हें परेशानी होगी वो अपने मोबाइल एप्लीकेशन से, यानी कि मोबाइल में अपना साथी एप्लीकेशन डाउनलोड करके वो अपने सारे काम को कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए देखिए, जिसमें seed traceability, authentication and holistic inventory, ये तीनों चीज़ों का लोकार्पण किया गया है। तो ये आपको पूछ सकता है कि आजकल किसानों के लिए कौन सी कल्याण मंत्री ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है, तो उत्तम बीज समृद्ध किसान योजना। तो आपको इसका नाम ध्यान रखना है। चलिए हमें चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। चीनी भारत भाषा दिवस। चीनी भाषा दिवस कब मनाया गया? तो चीनी भाषा दिवस ये आपको 20 अप्रैल को मनाया गया। चलिए इसके देखते हैं कुछ पॉइंट। संयुक्त राष्ट्र भाषा दिवस मना मनाकर सांस्कृतिक विविधताओं को बढ़ावा देने के लिए और संगठन के सभी छह आधिकारिक भाषाओं का उपयोग प्रोत्साहित करने के लिए यह मनाया जाता है चीनी भाषा दिवस। चीनी भाषा दिवस 24 सौर अवधियों में से छवें और अवधि गुयु के रूप में मनाया जाता है। अवधि गुयु के रूप में क्या मनाया जाता है? तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चौबीस उसमें सौर अवधियाँ होती हैं और छः सौ छवें सौर अवधि में गुयु के रूप में मनाया जाता है, जो आमतौर पर ग्रेगोरियन कैलेंडर ग्रेगोरियन कैलेंडर में 20 अप्रैल के आसपास जाती है। तो 20 अप्रैल के समय चीनी भारतीय दिवस मनाया जाता है। इस दिन चांग चांगजी को समर्पित किया जाता है। तो आपको ये ध्यान रखना है, चीनी भाषा दिवस में यह दिन किसको समर्पित किया जाता है, ये आपके एग्जाम में आ चुका है। तो यह दिन चांगजी को समर्पित किया जाता है। इनका नाम आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो चीनी वर्णमाला के आविष्कारक थे, चीनी वर्णमाला के आविष्कारक कौन थे, उनको भी आपको ध्यान रखना है। तो चांगजी। यह चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल 2023 को मनाया जाता है। उनकी कहानी में देवताओं और भूतों के रोंगटे खड़े कर दिए देने वाले और बाजरे की बौछार के बीच वर्णमाला के निर्माण का वर्णन किया गया है। तो उनकी कविताओं चांगजी में किन किन चीज़ों का वर्णन किया गया ये भी आपको ध्यान रखना है। देवता और भूतों के ऐसी चीज़ें उनमें बताई गई हैं जिससे आपके उसमें बाजरे की बौछार के बीच वर्णमाला का क्रम बताया गया है। तो यह आपको ध्यान रखना है कि चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल को मनाया गया या किसके ये किसको समर्पित किया जाता है, किसकी याद में, तो चांगजी की याद में मनाया जाता है, जिन्होंने किस पे ये सारी कविताएं लिखी थी, ये चीनी वर्णमाला के आविष्कारक थे, जिन्होंने देवी देवताओं और भूतों के रोंगटे खड़े कर देने वाले ऐसी वर्णमाला का निर्माण किया। तो आया आशा है आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट।
आशा भोसले लता दीनानाथ मंगेशकर, आशा भोसले लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से होंगी सम्मानित। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित होंगी। तो आपको आशा भोसले होंगी कौन से पुरस्कार से? लता दीनानाथ मंगेशकर एक पुरस्कार है, आपको नाम ध्यान रखना है, इससे आप कंफ्यूज ना हो जाए कि लता मंगेशकर को मिलेगा, क्योंकि लता मंगेशकर अब इस दुनिया में नहीं रही हैं। तो आशा भोसले जी को मिलेगा यह पुरस्कार। तो प्रख्यात गायिका, प्रख्यात गायिका आशा भोसले को लता मंगेशकर की याद में, लता मंगेशकर की याद में यह अवार्ड दिया जाता है मंगेशकर परिवार एवं ट्रस्ट द्वारा। यह किस, कौन ने चलाया है तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार उनके फैमिली के द्वारा चलाया जाता है और ट्रस्ट के द्वारा स्थापित लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। पुरस्कार समारोह 24 अप्रैल को आयोजित किया जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कितनी तारीख को होने वाला है और किसको मिलने वाला है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी अभी एग्जाम्स चल रही है उसमें पूछ सकता है। जो उनके पिता की मृत्यु की वार्षिक उपलक्ष्य में मनाया जाता है। तो इस कौन से दिन उनके पिता की मृत्यु हुई थी? 24 अप्रैल के दिन, इसी दिन यह पुरस्कार सम्मानित किया जाता है। लता मंगेशकर की छोटी बहन आशा भोसले को यह पुरस्कार दिया जाएगा। किसको दिया जाएगा? तो आपको इनका नाम ध्यान रखना है कि आशा भोसले जी को यह पुरस्कार दिया जाएगा। तो आपको ये, ये पॉइंट्स बहुत ही ध्यान में रखने हैं। और जितने भी पॉइंट्स हमने आज करवाए, आप इसे 10 मिनट 15 मिनट के अंदर हमारी पीडीएफ डाउनलोड करके और उसे एक बार फिर से कवर कर सकते हैं। और जितनी बार आप इसे रिवाइज़ करेंगे उतनी बार आपको लास्ट में ये रिवाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसीलिए हमने छोटी से छोटे जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे उनको अच्छे से ब्रीफली भी कवर कर दिया है। और आपको अगर छोटे टॉपिक्स को ही एक बार रिवाइज़ करना है तो भी आप रिवाइज़ कर सकते हैं। हमारे चैनल से जुड़े रहिए और उसे सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हम आपको डेली और भी सारे सब्जेक्ट्स के रिलेटेड कुछ कुछ वीडियोज़ आपके लिए लाते रहेंगे, जो आपके आने वाली हर एक एग्ज़ाम, स्टेट लेवल एग्ज़ाम या कोई भी कोई भी एग्ज़ाम स्टेट लेवल की हो या सेंट्रल लेवल की एग्ज़ाम हो, सब में आजकल पूछा जा रहा है। तो इसका वेटेज बढ़ता ही जा रहा है। हर एक एग्ज़ाम में पाँच से आठ क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं करंट अफेयर के, तो आप इसे हल्के में नहीं ले सकते। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है इन सब चीज़ों को डेली के डेली आप रिवाइज़ करते रहेंगे तो आपको बर्डन नहीं होगा। तो इसीलिए हमने इस Daily Current Affairs की सीरीज़ को चालू किया है। तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे हमारी सारी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। चलिए, धन्यवाद।